Karnataka के उडुपी से उठा हुआ hijab का मुद्दा पूरे देश में छाने लगा है। इस मुद्दे की आग देश के अलग अलग हिस्सों में भी भड़कने लगी है। जैसे कि हमने पहले देखा था कि देश के अलग अलग हिस्सों में, जैसे कि अलीगढ़ में, उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में और कई हिस्सों में इस मुद्दे को लेकर प्रोटेस्ट भी देखने को मिले थे। छात्र और छात्राएं इस मुद्दे को लेकर आंदोलन भी कर रहे थे, अपना विरोध भी जता रहे थे। लेकिन जिस तरह से कर्नाटक हाई कोर्ट ने इस मामले में अपना फैसला सुनाया है, उससे भी छात्रों के बीच खासा नाराज़गी देखने को मिल रही है और ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। इतना ही नहीं, इस राज मुद्दे पर राजनीति भी कम नहीं हो रही है। कांग्रेस पार्टी हो, शिवसेना हो, चाहे महबूबा मुफ्ती हो, बी जे पी हो, उमर अब्दुल्ला हो, ऐसे तमाम बड़े नेता और दल लगातार इस मुद्दे को सुलगाने में लगे हुए हैं। यहाँ तक कि असदुद्दीन ओवैसी जो मुसल खुद को मुसलमानों का हिमायती बताते हैं, उन्होंने तो यहाँ तक कहा है कि वो इस मुद्दे को सुप्रीम कोर्ट लेकर जाएंगे और इस मुद्दे की सुनवाई वहाँ भी करवाएंगे और लगातार इन छात्र छात्राओं का समर्थन करते रहेंगे। लेकिन क्या ये मुद्दा वाकई में इतना बड़ा है जितना इसको बढ़ा चढ़ाकर बताया जा रहा है, या फिर इस वाकई जो फैसला कर्नाटक हाई कोर्ट ने सुनाया है वो बिल्कुल सही है? अगर वो फैसला बिल्कुल सही है और यही फैसला अगर सुप्रीम कोर्ट सुनाता है, उसके बाद के हालात क्या होंगे, या फिर सुप्रीम कोर्ट अगर कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले को बदल देता है तो उसके बाद के हालात क्या होंगे, ये देखना बेहद अहम हो जाता है। हालांकि hijab का मुद्दा और फिर भगवा झंडे दिखाए जाने का मुद्दा कहीं ना कहीं अभी भी राजनीतिक तूल पकड़े हुए है और लगातार राजनीतिक दल इस पर अपनी सियासी रोटी सेकने का काम कर रहे हैं, छात्रों को भड़काने का काम कर रहे हैं। इस मुद्दे की वजह से अगर देखा जाए तो छात्रों की पढ़ाई का बेहद नुकसान हो रहा है। छात्र अपनी क्लासेस का विरोध कर रहे हैं, क्लासेस को बॉयकॉट कर रहे हैं। कुछ वक्त बाद देश में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स भी कंडक्ट कराए जाने हैं और उसको लेकर जो छात्र तैयारी कर रहे हैं उनकी पढ़ाई का बेहद ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो इस नुकसान की भरपाई फिर कौन करेगा? प्रदर्शन करने वाले छात्र, कर्नाटक हाई कोर्ट जिसने फैसला सुनाया, या फिर वो राजनीतिक दल जो इस पर अपनी सियासी रोटी सेक रहे हैं? आप ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए S P N nine news.